आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Redmi के फ़ोन में Dual App Settings कैसे कर सकते हैं, यानी कि किसी एप्लीकेशन को डुअल कैसे कर सकते हैं। आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले जिस एप्लीकेशन को आप डुअल करना चाहते हैं आपको उसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना होगा अपने फ़ोन में। जैसे कि हमारे फ़ोन में व्हाट्सअप हमने इंस्टॉल कर लिया है तो हम आपको इसे डुअल करके दिखाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी हमारे फ़ोन में ओनली एक व्हाट्सअप है। तो इसे डुअल करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप्स के नाम से। ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा और एक ऑप्शन आपको मिलेगा डुअल ऐप्स। अगर आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा तो जब आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो ऊपर एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, सर्च पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको टाइप करना है डुअल, और आप देख सकते हैं डुअल टाइप करते ही यहाँ पर आ जाएगा डुअल ऐप्स वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। तो जैसे कि हम आपको सेटिंग्स में जाकर ऐप्स वाले ऑप्शन में जाकर इस ऑप्शन को ऑन करके दिखा देते हैं तो आप देख सकते हैं ऐसा पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डुअल ऐप सपोर्ट, जो एप्लीकेशन आपके फोन में डुअल एप्लीकेशन सपोर्ट करते हैं यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। इन सब एप्लीकेशन को आप डुअल कर सकते हैं। जैसे कि एक एप्लीकेशन को हम आपको डुअल करके दिखा देते हैं। तो जैसे कि हम व्हाट्सएप को डुअल करेंगे तो व्हाट्सएप पर क्लिक करेंगे, उसके बाद डुअल ऐप्स का एक ऑप्शन है, यहाँ से इसे ऑन कर दीजिए और ऑन करने के बाद क्रिएटेड डुअल ऐप सक्सेसफुली आपकी होम स्क्रीन पर आप चेक कर सकते हैं। आपका जो आपने डुअल एप्लीकेशन किया है उसका दूसरा आइकन आपको शो हो जाएगा कुछ इस टाइप से। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम आपको व्हाट्सअप बिजनेस डुअल करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पर इसके सामने इस ऑप्शन को ऑन करेंगे और आप देख सकते हैं व्हाट्सअप बिजनेस भी यहाँ पर डुअल हो चुका है। तो इस टाइप से आप अपने Redmi के फ़ोन में डुअल ऐप सेटिंग्स कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।